तो हाय दोस्तों, welcome है आप सबका आपके अपने YouTube channel safety vision wala में। तो आज हम बात करने वाले हैं HSE officer की salary के बारे में कि किस कंट्री में कितनी salary आपको मिल सकती है अगर आप एक HSE officer हो तो। तो Video में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि आपकी salary कितनी होगी ये काफ़ी डिपेंड करता है इन चीज़ों पर, जैसे वर्किंग कंट्री यानी किस कंट्री में आप वर्क कर रहे हो, एक्सपीरियंस लेवल यानी आपके पास कितना एक्सपीरियंस है, इंडस्ट्री टाइप यानी किस टाइप की इंडस्ट्री में आप वर्क कर रहे हो, और कंपनी साइज यानी आपकी कंपनी कितनी बड़ी है। और साथ ही साथ आपको ये ध्यान रखना है कि जो salary मैं आपको बताने वाला हूँ वो अप्रॉक्सीमेट होगी, ना कि एक्यूरेट और सेम। तो फर्स्ट है यूनाइटेड स्टेट, तो यहाँ पर आपको 4000 to 8000 dollar per month salary हो सकती है। सेकंड है यूनाइटेड किंगडम, यहाँ पर आपको 2500 to 4500 pounds per month salary हो सकती है। नेक्स्ट है कनाडा, कनाडा में आपको 4000 टू 7000 कैनेडियन डॉलर मिल सकता है। नेक्स्ट है ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पर आपको 5000 टू 8000 ऑस्ट्रेलियन डॉलर आसानी से मिल सकता है अगर आप एक अच्छे एक्सपीरियंस HSE officer हो तो। तो नेक्स्ट है जर्मनी, जर्मनी में आपको 3000 to 5500 euros per month as a HSE officer मिल सकता है। नेक्स्ट है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, तो यहाँ पर आपको 8000 टू 15,000 दिरहम salary मिल सकती है। और नेक्स्ट है सऊदी अरेबिया, सऊदी अरेबिया में as a HSE officer आपको 7000 to 13,000 per month Saudi riyal मिल सकता है। नेक्स्ट है कुवैत, कुवैत की करेंसी आपको मालूम है दिनार काफ़ी बड़ा होता है, इसका जो रेट होता है करेंसी का ये काफ़ी हाई होता है। तो यहाँ पर salary जो आपको मिलती है वो 650 टू 1200 कुवैती दिनार पर मंथ हो सकती है। नेक्स्ट है इंडिया, इंडिया में salary आपको as a HSE officer 35,000 to 70,000 तक हो सकती है। लास्ट है साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका में एज अ HSE officer आपको 25,000 टू 50,000 जार तक मिल सकती है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि ये salary डिपेंड करती है कि आप किस कंट्री में जॉब कर रहे हैं, कितने एक्सपीरियंस के साथ हैं और किस टाइप की इंडस्ट्री में हैं। और ये जो salary मैंने आपको बताई है ये एवरेज एंड अप्रॉक्सीमेट salary है।
आई होप आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके बताएं नेक्स्ट वीडियो आप कौन से टॉपिक पर चाहते हैं।